नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। साल 2024 के लोकसभा चुनाव को महज कुछ ही महीने बाकी रह गए हैं। ऐसे में बीजेपी जहां एक तरफ bihar में एक के बाद एक चालें चल रही हैं, तो वहीं JDU भी पीछे नहीं है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के साथ भले ही bihar में महागठबंधन की सरकार में हो, लेकिन साल 2024 में JDU के द्वारा दांव पेच शुरू हो गए हैं, जहां बड़ा से बड़ा जुगाड़ लगाने की कोशिश में JDU लगी हुई है। और इतना ही नहीं, साल 2024 के लोकसभा चुनाव में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक साथ बीजेपी और तेजस्वी यादव को बड़ा झटका दे सकते हैं, जिसके लिए JDU के भीतर उसे मजबूत करने की कवायद शुरू हो गई है। JDU को पूरी तरीके से ठोस बनाने की जो कवायद है वो जारी है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने प्लान तैयार कर लिया है, जहां इस जुगाड़ से bihar की राजनीति की जमीन हिलने वाली है। दरअसल bihar में आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दलों ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी है। इसी क्रम में JDU के वरिष्ठ नेता और मंत्री अशोक चौधरी की ओर से भीम चौपाल का आयोजन किया जा रहा है। भीम चौपाल के माध्यम से आगामी 14 अप्रैल को patna में आयोजित होने वाले सम्मेलन में सभी को आमंत्रित किया जा रहा है। जगह-जगह भीम चौपाल लगाकर अशोक चौधरी समाज के लोगों को समझाने की कोशिश में जुटे हुए हैं। वे 14 को patna में आयोजित होने वाले सम्मेलन में अधिक से अधिक लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करने के प्रयास में हैं। इसी क्रम में सोमवार को हिलसा अनुमंडल के रामबाबू हाई स्कूल सभागार में भी भीम चौपाल का आयोजन किया गया। गौरतलब है कि भीम चौपाल को संबोधित करते हुए bihar के भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी ने कहा कि बाबा साहेब ने जो सपना देखा था उसमें उसे सीएम नीतीश पूरा कर रहे हैं। जब से नीतीश कुमार ने bihar की सत्ता संभाली है तब से अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति समाज को आगे बढ़ाने का काम किया है। उन्होंने कहा कि वर्ष 2005 में जब bihar में नीतीश कुमार के नेतृत्व में सरकार बनी तो सालाना बजट बत्तीस हजार करोड़ रुपए का था, अब ये बढ़कर दो लाख चौसठ हजार करोड़ रुपए का हो गया है। उन्होंने कहा कि अनुसूचित जाति और जनजाति कल्याण का बजट चालीस दशमलव चार आठ करोड़ था, जो अब बढ़कर बाईस सौ पंद्रह करोड़ तक पहुंच गया है। बहरहाल अशोक चौधरी ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए आरोप लगाया है कि संविधान में छेड़छाड़ कर अराजकता फैलाने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि रोजगार नहीं मिल पाने से सिर्फ युवा ही नहीं बल्कि महंगाई के कारण आप आम जन भी परेशान हैं।
मंत्री अशोक चौधरी ने कहा कि देश में सरकारी नौकरियों को कम करने का प्रयास शुरू कर दिया गया है। वहीं भीम चौपाल के माध्यम से नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री बनाने के लिए सभी के समर्थन की अपील की जा रही है। समारोह में जदयू नेताओं ने कहा कि बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विचारों को नीतीश कुमार आगे बढ़ा रहे हैं, इसलिए समाज के लोग आगामी लोकसभा चुनाव में नीतीश कुमार को देश की गद्दी पर बैठाने के लिए अपना समर्थन दे। समारोह में सांसद कौशलेंद्र और विधायक कृष्ण मुरारी शरण समेत अन्य नेताओं के द्वारा इसे संबोधित किया गया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तैयारी पूरी कर ली है साल 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर और इसमें जदयू के नेता पीछे नहीं है। बीजेपी और तेजस्वी यादव को सबक सिखाने की जो शुरुआत है वो हो चुकी है। भले ही महागठबंधन की सरकार हो, लेकिन जदयू अपना शक्ति प्रदर्शन करने में कोई कसर नहीं छोड़ने वाली, जिसको लेकर भीम चौपाल का आयोजन जगह-जगह पर किया जा रहा है। और अब bihar सरकार के जदयू कोटे से भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी के द्वारा भीम चौपाल का भव्य आयोजन patna में 14 अप्रैल को होगा, जहां एक तरीके से शक्ति प्रदर्शन किया जाएगा। जदयू की ताकत दिखाने की bihar की सियासत में कोशिश की जाएगी। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।